Hello everyone and welcome back to YouTube channel Ashutalks. आज की इस वीडियो में मैं आपको एक्सेंचर की तरफ से आई बहुत ही अच्छी अपडेट बारे में बताने वाला हूँ। गाइस, जैसे कि आप सभी को पता है एक्सेंचर की एग्जाम शेड्यूल होना स्टार्ट हो गई है, उसी के बारे में आज की इस वीडियो में डिटेल में बात करने वाले हैं। जैसे कि आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं कि एक्सेंचर ने एग्जाम के क्रेडेंशियल सेंड करना स्टार्ट कर दिए कैंडिडेट्स को, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। साथ साथ यहाँ पे देख सकते हो आपको एग्जाम के लिए प्रिपेयर कैसे करना है उसके बारे में मैं आपको काफी अच्छी इन्फॉर्मेशन बताने वाला हूँ, जिससे आपकी एग्जाम क्लियर होने के चांसेस और भी ज्यादा बढ़ जाते हैं। साथ साथ यहाँ पे आपको एक चीज देखने मिल जाता है, कॉग्निटिव जो टेस्ट होने वाली है, राउंड वन होने वाला है, क्या ये एलिमिनेशन राउंड है इसके बारे में आपको बताने वाला हूँ, क्या इसका कोई सेक्शनल कट ऑफ है या सब सेक्शनल कट ऑफ है उसके बारे में बात करेंगे। साथ साथ एग्जाम की ड्यूरेशन क्या होने वाली है, क्वेश्चंस किस तरह से पूछे जाने वाले हैं, सभी चीजों के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। एंड चैनल पे ऑलरेडी इसके रिगार्डिंग टू वीडियोस मैं डाल चुका हूँ, जैसे कि आप देख सकते हो सबसे पहले exam slot mail related and admit card से रिलेटेड, तो ये वीडियो भी आप जाकर देख सकते हो, आप सभी के लिए यूजफुल होने वाली है। अब चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले चीज जो, अ, एक्सेंचर की तरफ से आपको मेल आया उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ आपको इस तरह का मेल आता है, your cognitive assessment credential करके, एंड उसके बाद यहाँ पे आपको देखने मिल जाता है hope you are all set to take our cognitive assessment in virtual mode. And आपकी असेसमेंट जो है वो शेड्यूल हो चुकी है फ्राइडे थर्टीथ ऑफ जून को। जो भी आपने स्लॉट चूज किया है वो आपको यहाँ देखने मिल जाएगा एंड यहाँ पे आपका स्लॉट का टाइमिंग देखने मिल जाएगा। एंड एक इंपॉर्टेंट चीज है, make sure to log in thirty minutes before your test start time. Okay, आपके टेस्ट के स्टार्ट टाइम से पहले थर्टी मिनट पहले आपको लॉग इन कर लेना है। अगर आप थर्टी मिनट में लॉग इन नहीं करते हो तो आपको असेसमेंट में पार्टिसिपेट करने नहीं दिया जाएगा। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है कि टेस्ट स्टार्ट होने से थर्टी मिनट्स पहले आपको लॉग इन कर लेना है। ओके, अब यहाँ पे सिस्टम रिक्वायरमेंट्स देखने मिल जाती है आपको टेस्ट अटेंड करने के लिए कि लैपटॉप डेस्कटॉप आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, वेबकैम एंड माइक्रोफोन से related, okay, and RAM, processor, operating system, okay, Google Chrome updated browser and fast internet connection होना चाहिए, okay, and safe exam browser आपको इंस्टॉल होना चाहिए। ये मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था इसलिए आज डिटेल में नहीं बता रहा हूँ। ओके, अ, ये चीज ध्यान में रखनी है। एंड वाईफाई हो तो बहुत अच्छी बात है ताकि आपका एग्जाम स्मूथली हो। अगर आपके पास वाईफाई नहीं है घर पे तो आप मोबाइल हॉटस्पॉट भी यूज कर सकते हो, पर ये चीज ध्यान में रखना कि उसका, अ, उसकी जो रेंज है वो स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए एंड आपका एग्जाम बिल्कुल भी लैग नहीं करना चाहिए। ओके, उसके बाद मेल में आपको आप आगे देखने मिल जाता है once done you will be notified about the result within five to ten minutes. तो पांच से दस मिनट में आपको रिजल्ट के बारे में पता चल जाएगा एंड आपको ऑप्शन मिलेगा कि आप टेक्निकल असेसमेंट में पार्ट ले सकते हो। ओके, टेक्निकल असेसमेंट जो है वो राउंड टू है, ये एक एलिमिनेशन राउंड नहीं है। टेक्निकल असेसमेंट जो राउंड टू होने वाला है ये एक नॉर्मल राउंड है। ओके, अ, अगर आपको पार्टिसिपेट करना है तो कर सकते हो क्योंकि ऑप्शनल है। ओके, अगर आप, अ, येस पे क्लिक करते हो अगर आपको पार्टिसिपेट करना है तो, एंड आपका जो असेसमेंट है आपको बिल्कुल भी ब्राउजर जो है वो क्लोज नहीं करना है, उस पर वेट करना है फाइव टू टेन मिनट्स। उसके बाद आप जो है नेक्स्ट असेसमेंट टेक्निकल असेसमेंट दे सकते हो। एंड कुछ यहाँ पे आपको बोला गया है a few things to keep in mind Ensure you are you are in a room which does not have any disturbance. Okay, तो आपको एक शांति शांति वाले रूम में बैठना है जहाँ पे आपका कोई भी बैकग्राउंड नॉइज नहीं आना चाहिए, कोई भी एक्सटर्नल साउंड नहीं आना चाहिए। ओके, एंड बीच में इंटरनेट कनेक्शन आपका स्टॉप नहीं होना चाहिए, पावर सप्लाई स्टॉप नहीं होना चाहिए। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। अगर आप लैपटॉप पे एग्जाम देते हो तो प्लग इन रखना ऑल टाइम, क्योंकि आपका वेबकैम ऑन रहता है, माइक्रोफोन ऑन रहता है, एग्जाम स्टार्ट होती है तो बहुत जल्दी बैटरी डाउन होती है, तो एग्जाम देते वक्त लैपटॉप में चार्जर कनेक्टेड रखना। ओके, एंड यहाँ पे आप देख सकते हो during the assessment time you must be visible in camera and not permitted to take any breaks. तो जैसे कि आपको मैं क्लियरली विजिबल हूँ थ्रू my webcam, okay, उसी तरह से आप भी क्लियरली विजिबल होना चाहिए एग्जाम के टाइम पे, एंड आप एग्जाम के बीच में कहीं उठकर नहीं जा सकते। ओके, कोई भी ब्रेक नहीं मिलेंगी। Okay, the assessment must be taken in one go mandatorily. Okay, एक ही गो में आपको एग्जाम कंप्लीट करनी है। इंस्ट्रक्शन दिए वो आपको फॉलो करने हैं। अगर आप कुछ भी चीजें प्रॉपरली नहीं करते हो तो आपको डिस्क्वालिफिकेशन देखने भी मिल जाता है। ओके, तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है। ओके, कोई भी टेक्निकल इश्यू फेस होती है तो आप डायरेक्टली उन्हें कांटेक्ट कर सकते हो। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो यूनिक असेसमेंट यूआरएल। ओके, यहाँ पे आपको एक असेसमेंट यूआरएल देखने मिल जाता है जिसकी मदद से आप अपना एग्जाम जो है वो स्टार्ट कर सकते हो। तो ये चीज ध्यान में रखना। मुझे कमेंट आया था लास्ट टाइम कि उन्हें कोई भी एग्जाम का यूआरएल नहीं मिला है, तो अभी जो है आपको असेसमेंट का यूआरएल भेज दिया गया है एसेंचर की तरफ से। ओके, तो इस तरह का मेल आता है एंड उस यूआरएल पे आप क्लिक करते हो तो आपके सामने कुछ इस तरह का वेब पेज ओपन होता है जहां पे आप देख सकते हो सिक्योर एग्जाम ब्राउजर। यहाँ पे एग्जाम के लिए ब्राउजर है, आप प्रोसीड टू टेस्ट पे क्लिक कर सकते हो। अगर आपके पास ब्राउजर नहीं है तो आप विंडोज के लिए ये इंस्टॉल कर सकते हो एंड मैक के लिए यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हो। इस तरह से इजीली आप इंस्टॉल कर सकते हो। एंड यहाँ पे आपको कुछ इंस्ट्रक्शन देखने मिल जाते हैं असेसमेंट से रिलेटेड। ओके, कि आपके साइड में कोई भी बैठा नहीं होना चाहिए ड्यूरिंग द एग्जाम. ओके, और आपको अकेले बैठ के एग्जाम देना है। ओके, कोई भी आप कॉल अटेंड नहीं कर सकते हो, कोई भी मोबाइल फोन यूज नहीं कर सकते हो। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो candidates are not allowed to move away और sit very close to the camera during the test. आप क्लियरली विजिबल होने चाहिए कैमरे में, आप हिल डुल नहीं सकते हो, एग्जाम में आपको फोकस करना है, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस यूज नहीं करना चाहिए आपको, ये चीज देखने मिल जाती है। Okay, and online communication application जैसे कि स्काइप, माइक्रोसॉफ्ट टीम्स, ये सब चीजें आपको यूज नहीं करना है। ऐसे बहुत सारी यहाँ पे आपको चीजें देखने मिल जाती है, तो आप ये डेफिनेटली रीड आउट करना। एंड बिहेवियर गाइडलाइंस देखने मिल जाते हैं कि you must dress as though you are in a public setting. Okay, आपको अच्छे से ड्रेसअप कर लेना है। आप एक नॉर्मल सा शर्ट पहन सकते हो या तो टी शर्ट भी पहन सकते हो, पर उस पर कुछ लिखा नहीं होना चाहिए या कुछ प्रिंटेड नहीं होना चाहिए। ओके, आप किसी से कॉन्टैक्ट नहीं करना है, आपको वीडियो फ्रेम से बाहर नहीं जाना है। Okay, headphones and earphones use नहीं करना है, कोई एक्सटर्नल ऑडियो इक्विपमेंट यूज नहीं करना है आपको। एंड यहाँ पे आपको एक और चीज देखने मिल जाती है कि आपके अराउंड कोई भी पीपल नहीं होना चाहिए। अगर कोई होता है, कोई कैप्चर होता है कैमरे में, तो आपको उसी समय डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो ये कुछ आपको असेसमेंट गाइडलाइंस देखने मिल जाती है। अब हम बात कर लेते हैं कि how to prepare for the exam. तो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ पे आपका जो असेसमेंट होने वाला है जिसकी 50 मिनट्स की ड्यूरेशन होने वाली है एंड जहाँ पे English ability, critical thinking and problem solving and abstract reasoning होने वाला है। ओके, तो ये चीज आपको देखने मिल जाता है 50 मिनट्स एंड उसके लिए 50 क्वेश्चंस होने वाले हैं।
तो गाइज मैं आपको बता दूं, अगर आपको इसको प्रिपेयर करना है तो यहाँ पे आपको एक इंडिया बिक्स डॉट कॉम की वेबसाइट देखने मिल जाती है, जहाँ पे आप काफी अच्छे से एप्टीट्यूड जो है वो प्रिपेयर कर सकते हो। Aptitude question and answer for your placement interview and competitive exam. तो यहाँ पे आप देख सकते हो general aptitude, verbal and reasoning, okay, ये आपको देखने मिल जाता है। तो यहाँ से आप अपना एप्टीट्यूड प्रिपेयर कर सकते हो, वर्बल रीजनिंग भी प्रिपेयर कर सकते हो। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हो इंग्लिश एबिलिटी का आपको सेक्शन देखने मिल जाता है, वो वर्बल एबिलिटी है, जहाँ पे आपको सभी टॉपिक्स जो है यहाँ पे देखने मिल जाएंगे, जहाँ से आप बहुत इजीली प्रिपेयर कर सकते हो। तो इंडिया बिक्स की काफी अच्छी वेबसाइट है, तो मैं आपको रिसोर्स भी बता चुका हूँ कि आपको कहाँ से प्रिपेयर करना है। ओके, तो जैसे कि आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं, एग्जाम के लिए प्रिपेयर कैसे करना है, इंडिया बिक्स की वेबसाइट जान, पे जाना है, एप्टीट्यूड का पूरा सेक्शन देखने मिल जाता है, वहां से आप प्रिपेयर कर सकते हो। ओके, ये कॉग्निटिव राउंड जो है वो एक एलिमिनेशन राउंड है। उसके बाद आपका जो टेक्निकल राउंड होता है वो एलिमिनेशन राउंड नहीं है, वो एक ऑप्शनल राउंड है, तो आप चाहो तो उसे दे सकते हो। Okay, and is there any sectional cut off, तो यहाँ पे sectional cut off and sub sectional cut off देखने मिल जाता है आपको, तो ये चीज आप ध्यान में रखना। एंड एग्जाम ड्यूरेशन 50 मिनट्स होने वाले है, जिसमें 50 क्वेश्चंस होने वाले हैं। ओके, एंड यहाँ पे आपको, अ, सेक्शनल कट ऑफ के रिगार्डिंग भी देखने मिल जाता है। ओके, यहाँ पे आपको जो मेल आया था, यहाँ पे आप देख सकते हो, अ, mandatory assessment and will be an elimination round. Okay, ये एक एलिमिनेशन राउंड होने वाला है, ये मैंडेटरी असेसमेंट है। You must meet our sectional and sub sectional cut off to proceed ahead in our recruitment process. जैसे कि यहाँ पे मल्टीपल राउंड्स है। Okay, you, you will have 50 minutes to complete 50 questions. Okay, तो अब मैं, अ, सेक्शनल कट ऑफ के बारे में थोड़ा बता देता हूँ। जैसे आप देख सकते हो English ability, critical thinking, problem solving and abstract reasoning, ये तीन आपको आ जाता है असेसमेंट हैशटैग 1 में। ओके, तो तीनों के अलग-अलग, अ, क्वेश्चंस आने वाले हैं, वो आपको क्लियर करना होगा। सेक्शनल कट ऑफ मतलब असेसमेंट 1 का टोटल मिला के जो कट ऑफ होता है वो भी आपको क्लियर करना है। एंड सिंगल इंग्लिश एबिलिटी, अ, का जो होता है इंडिविजुअली वो भी आपको कट ऑफ क्लियर करना है। तो इस तरह से sectional cut off and sub sectional cut off ये भी होने वाला है। ओके, तो सभी चीजों के बारे में डिटेल में बता चुका हूं मैं आपको। आई होप गाइज आपको ये वीडियो पसंद आया हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर देना एंड अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कर देना। Thank you for watching this YouTube video till the end.